ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। कोरोना वायरस ने दुनिया को अपनी चपेट में लिया है, तो बेलगाम शहर और अतराफ में भी कोरोना पॉजिटिव के मामले में होते हुए इजाफे से इंतजामिया भी चौकन्ना है। रायबाग कुर्ची के चार मामले सामने आने के बाद बेलगुंदे और बागेवाड़ी के पॉजिटिव मामले से कुछ बेलगाम जिला की तादाद दस हो चुकी है। लिहाजा आला पुलिस अफसर डीसीपी मोहतरमा सीमा लाटकर ने पैगाम के जरिए बिला वजह घरों से बाहर निकलने वालों पर सख्त कार्रवाई का इशारा दिया है। तकरीबन डेढ़ सौ से भी ज़ायद टू व्हीलरों को अब तक जब्त किया गया है। यह भी देखा जा रहा है कि कभी अस्पताल, कभी मेडिकल या बाजार के बहाने तीन तीन सवार एक गाड़ी पर सवार नजर आ रहे हैं। बेलगाम शहर के कई जगहों पर सड़कों को बंद किया गया। अभी भी बेलगाम के पचपन लोगों के टेस्ट नतीजे आने बाकी है। कर्नाटक में अब तक एक सौ साठ पॉजिटिव मामले सामने आए, तीस लोग फिर से सेहतमंद हुए हैं। पूरे मुल्क में दो सौ से भी ज्यादा मौतें हुई हैं। लॉकडाउन का फैसला सही नहीं है और यह नोटबंदी से भी खतरनाक साबित होगा, ऐसा विपक्ष का कहना है। तो राहुल गांधी, शशि थरूर ने इसे बिना सोचे समझे लिया गया फैसला करार दिया है। क्या लॉकडाउन ही इसका हल हो सकता था? क्या इसके अलावा और भी रास्ते थे? क्या देश के वजीर आला ने मुख्तलिफ रियासतों के वजीरों से कभी मशवरा किया था? क्या विपक्ष या देश के इल्मी दानिश्वरों से इस बारे में तबादला ख्याल किया गया था? कई सारे सवाल आज भी वहीं खड़े हैं। पर यह भी सच है कि ऐसे मुश्किल दौर में कोरोना को शिकस्त देने के लिए मुत्तहिद होकर खड़े रहना और भारत में हर रोज बढ़ते मामले भी सोचने पर मजबूर कर रहे हैं। तो आलमी तंजीम सेहत यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का कहना है कि अगर भारत तीसरे फेज में दाखिल होता है तो बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकती है। कई सियासी लीडरों का सवाल यह है कि आखिर मरकजी हुकूमत तेज रफ्तार से फैसले क्यों नहीं ले रही? जब ट्रंप धमकी देकर हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन हासिल कर सकता है तो हम क्यों मास्क सैनिटाइजर अमेरिका से नहीं ले सकते? आज भी भारत में टेस्ट के किट नहीं है, टेस्ट की कमी है। अगर वाकई जिस तरह से डब्ल्यू एच ओ डर जाहिर कर रहा है कि अगर भारत में मामले बढ़ते हैं तो हालात बेकाबू हो सकते हैं, तो हमारी तैयारी क्यों नहीं है? जब इटली, अमेरिका, ब्रिटेन जैसे तरक्की याफ्ता मुल्कों की हालत कोरोना से बदतर हुई है तो भारत कैसे टिक पाएगा इसके सामने? सबसे बड़ा मसला तो भारत में भुखमरी का है। रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन तीस करोड़ इंतहाई गरीब लोग देश में मौजूद हैं। क्या यह लॉकडाउन इनकी जिंदगी के सांसें कोरोना से पहले ही छीन लेगा? वजीर आजम ने ऐलान किया एक लाख सत्तर हजार करोड़ का पैकेज। कहाँ है वो पैकेज? लॉकडाउन होकर सत्रह दिन हुए, अभी तक राशन पर सिर्फ चावल ही तो हासिल हो रहे हैं, बाकी चीजें कहां से लाए? सिर्फ चावल ही पकाकर खाए तो गैस अब तक हासिल नहीं, रोजगार नहीं, दुकानें खुली हैं पर पैसा नहीं। भारत के पड़ोसी मुल्कों में किसी ने भी लॉकडाउन नहीं किया। इनका इनका कहना है कि हम गरीब मुल्क है, लिहाजा यह लॉकडाउन हमारे लिए मौत साबित हो सकता है। और जब 21 दिन का लॉकडाउन खुलेगा तो क्या क्या बदला हुआ होगा? देश गरीबी रेखा के नीचे गया होगा, बेरोजगारी इंतहाई दर्जे तक पहुंची हुई होगी। इंटरनेशनल लेबर यूनियन की ताज़ा रिपोर्ट कहती है कोरोना वायरस के कारण भारत में गैर रस्मी शोबों में काम करने वाले 40 करोड़ लोगों की गरीबी और बढ़ जाने का खतरा है। साथ ही 19 करोड़ 50 लाख नौकरियों पर भी खतरा मंडरा रहा है। कोरोना वायरस को लेकर चाइना अमेरिका में भी इख्तलाफ जारी है। अमेरिका का कहना है कि WHO China की हिमायत कर रहा है क्योंकि इसने ताइवान की बातों को नज़रअंदाज किया। 14 जनवरी को WHO ने कहा था कि कोरोना एक इंसान से दूसरे इंसान को मुतासिर नहीं करता। कहा यह भी जाता है कि WHO और चाइना ने मिलकर कहानी बनाई है, इसलिए कि दुनिया को सबसे ज़्यादा मेडिकल सप्लाई चाइना करता है। पूरी दुनिया की मईशत पर चाइना अपना हक जमाना चाहता है, लिहाजा किसी बीमारी के खौफ का एजेंडा भी WHO और चाइना की मिलीभगत से चलाया जाता है। तकरीबन दुनिया में डायबिटीज़, बीपी, कैंसर, एचआईवी का खौफ भी इसी का हिस्सा होने का शक जाहिर किया जा रहा है। आज दुनिया का तकरीबन हर शख्स खाना कम और दवाइयाँ ज़्यादा खाता है। पूरी दुनिया को लॉकडाउन कर आज चाइना के तकरीबन शहरों में कारोबार जारी है। लिहाजा यह देखना है कि अब इसकी कीमत भारत को किस हद तक चुकानी पड़ती है। अमेरिका, चाइना, WHO की कहानी में गरीब मुल्कों को कीमत चुकानी पड़ रही है। कहीं इक़्तिदार की जंग दुनिया को ही पूरी मुसीबत में ना डाले। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।